नमस्कार छात्रों, गुरु क्लासेस में स्वागत है आपका। देखिए बच्चों, जो फिजिक्स का क्लास है नेक्स्ट आज पढ़ते हैं। तो देखिए, पिछले क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था, जो साइंस की क्लास है उसमें पढ़ा था हम लोग कि जो साउंड वेव है, साउंड वेव्स के बारे में साउंड वेव्स पढ़ा रहे थे आपको, ध्वनि तरंगे। पीछे का बात कुछ नहीं करेंगे और पीछे वाला लेक्चर देखिए, एक एक से देखिएगा तभी समझ में आएगा। तो साउंड वेव्स क्या होती है, ध्वनि तरंगे क्या होती है, उसमें कुछ बताए थे। और देखिए, एक बच्चे का डाउट था, एक बच्चे का डाउट था, सोनू जादवंशी का डाउट था, जो ऐसे डाउट पूछेगा वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस होगा। It means कि वो पढ़ रहा है कि जो ट्रांसवर्स वेव होती है, ट्रांसवर्स वेव्स, जो ट्रांसवर्स वेव्स होती है, अनुप्रस्थ तरंगे, अनुप्रस्थ तरंगे। देखिए बच्चों, जो अनुप्रस्थ तरंगे होती है ना, ये उत्पन्न कहाँ होती है, पहला पूछता है। तो हम लिखवाए थे रस्सी या ठोस। रस्सी ठोस है, रस्सी को ठोस मान सकते हैं। रस्सी पर होगा, द्रव में नहीं होगा, गैस में नहीं होगा, द्रव के सतह पर होगा, द्रव के सतह पर, surface of liquid and in solid या रोप, रस्सी पर। लेकिन जो लॉन्गिट्यूडनल होता है ना, वो कहाँ होता है, तो वो होता है द्रव, गैस, सब में उत्पन्न होता है। अब बात आती है कि अनुप्रस्थ तरंगे जो होती है, अनुप्रस्थ कह दिया, देखिए लाइट तो अनुप्रस्थ है, विद्युत चुंबकीय तरंगे भी अनुप्रस्थ है, ट्रांसवर्स है, तो वो क्या लाइट वाटर में नहीं चलता है? वाटर में चलता है। क्या वो गैस में नहीं चलता है? चलता है, निर्वात में भी चलता है, सभी माध्यम में चलता है। बट इसका रीजन क्या है, इसका रीजन क्या है बच्चों, कि ये जो होता है ना परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर क्या करता है, गति करता है, परपेंडिकुलर यही है। थ्योरी तो वो मिलेगा, लेकिन उसका जब डीपली रीजन क्वेश्चन बनाइएगा तभी डाउट क्लियर होगा। इसीलिए कहा जाता है कि क्वेश्चन बताइए, बनाइए। तो अब देखिए, अनुप्रस्थ तरंगे जो होती है वो हमेशा परपेंडिकुलर कंपन करती है बच्चों। तो जब परपेंडिकुलर कंपन करती है तो ठोस में जो होता है, ठोस में, ठोस में जो सॉलिड होता है, सॉलिड, उसमें ये खूब अच्छी तरह से क्या होती है, आगे जा सकती है, बहुत अच्छे तरीके से ठोस में ये क्या करती है, परपेंडिकुलर रिजिडिटी चाहिए इसको ट्रांसवर्स के लिए, आगे बढ़ने के लिए, आगे बढ़ने के लिए क्या होना चाहिए, रिजिडिटी चाहिए। ये चलती किसमें है, ये पूछा था किसमें चलती है, तो चलती जब कहेगी तो ठोस होगा। क्यों, रीजन देखिए। अब देखिए द्रव में क्यों नहीं होगा, द्रव में होगा और गैस में भी होगा, लेकिन इतना कम होता है नगण्य कि द्रव में, गैस में तो कमी है, द्रव में भी जो पार्टिकल होते हैं वो रिजिडिटी नहीं होती है, उसमें ठोस कठोरता नहीं होती है जिससे कि वो लंबवत कंपन कर सके। जाती है लेकिन बहुत स्लाइटली, क्या कहते हैं, स्लाइटली। तो जब आपके एग्जाम में ऑप्शन में आ जाए कि ट्रांसवर्स वेव्स, ट्रांसवर्स वेव्स किस माध्यम में जाती है, तो जाती तो सब में है, ट्रांसवर्स कह दिया है ना, ट्रांसवर्स कह दिया है। अगर कह देता लाइट, लाइट भी ट्रांसवर्स का एग्जाम्पल है, ठीक, उसमें ट्रांसवर्स वेव्स होती है लाइट में, तो वो तो सभी में जाता है। ए, फिर कह देगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, विद्युत चुंबकीय, तो वो भी कहाँ जाती है, वो भी कहाँ जाती है बच्चों, वो भी जाती है अनुप्रस्थ तरंगे, उसमें भी होता है, वो भी सभी माध्यम में जाती है। लेकिन वो नाम ना धरे कि विद्युत चुंबकीय तरंगे या प्रकाश तरंगे, ये कह दे कि अनुप्रस्थ तरंगे, तो जाती तो तीनों में है, लेकिन अच्छी तरह से कहाँ जाती है, उसमें स्लाइटली जाती है, नगण्य के बराबर, न के बराबर मान लिया जाता है। उसको चलने के लिए, प्रोपगेट होने के लिए उस मीडियम में इसको प्रॉपर वे नहीं मिल पाता है, समझिए कि रास्ता नहीं मिल पाता है। तो अगर ठोस दिया है तो ठोस लगाएंगे। अनुप्रस्थ जब पूछेगा कि किसमें गमन करती है, तो अच्छी तरह से गमन किसमें करती है, ठोस में। और पूछेगा कि उत्पन्न कहाँ होती है, उत्पन्न, तो उत्पन्न होती है ठोस में या रस्सी, रस्सी ठोसे का एग्जाम्पल है, या पानी के सतह पर, वो तीनों में उत्पन्न होती है लॉन्गिट्यूडनल अनुदैर्ध्य। तो यहां पर अनुप्रस्थ दिया है, अनुप्रस्थ गमन करने का, तो अनुप्रस्थ गमन करने का दिया है। तो देखिए अनुप्रस्थ जो है वो उसमें भी है, क्योंकि मैकेनिकल में भी एक अनुप्रस्थ होती है, एक लॉन्गिट्यूडनल होती है, और नॉन मैकेनिकल में तो 100% ट्रांसवर्स होती है। तो ट्रांसवर्स सिर्फ तरंगे कहे, नाम ना रखे कि लाइट या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रकाश, तो आपको क्या करना है, ठोस। जाति सब में है, चलती सब में है, क्योंकि अनुप्रस्थ लाइट का एग्जाम्पल है, अनुप्रस्थ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का एग्जाम्पल है, वो तो हर जगह जाते हैं। लेकिन अगर सिर्फ अनुप्रस्थ कहे तो उस वो जो होती है चलने के लिए वो नगन नक के बराबर स्लाइटली होती है, नगण्य के बराबर, इसलिए ठोस लगाना है। तो एग्जाम में अगर आ जाए कि ट्रांसवर्स मीडियम किस माध्यम में चलती है, चलती है, तो केवल ठोस दिया हो तो ठोस ही लगाएंगे, क्योंकि जब चलती है तो वो नगण्य हो जाता है, वो न के बराबर बहुत स्लाइटली चलती है। तो ये आपको याद रखना है कि ट्रांसवर्स वेव जो होती है कहाँ चलती है, ठोस में। चलती तो तीनों में है, सब में है, निर्वात में भी चलती है ये, लेकिन अगर आ जाए कि कौन निर्वात में चलती है तो आपको यही लगाना है ट्रांसवर्स वेव्स, लॉन्गिट्यूडनल आप नहीं लगा सकते हैं। तो आज का स्टार्ट करते हैं। ऐसे ही डाउट के लिए हम एक एक चीज का वीडियो बना दिया करेंगे। तो अब बच्चों देखिए, जो क्लास पढ़े थे उसको स्टार्ट करते हैं। क्या पढ़े थे बच्चों हम लोग पढ़े थे, उसके आगे स्टार्ट करते हैं आपका क्लास। हम लोग पढ़े थे कि जो रस्सी होता है उसके सतह पर बताए थे, पानी के सतह पर, साउंड में स्प्रिंग में बताए थे मैकेनिकल। अब आगे बताते हैं। देखिए जो अगला पॉइंट पूछता है इसमें बच्चों कि साउंड की जो स्पीड होती है, साउंड की जो स्पीड होती है, साउंड की जो बच्चों साउंड की स्पीड होती है, साउंड की स्पीड जो होती है, स्पीड चाल, ध्वनि, ध्वनि की जो चाल होती है बच्चों, पूछता है कि किस में ज़्यादा होती है, किस में कम होती है, किस में नहीं चलती है। तो साउंड सबसे तेज कहाँ चलती है, साउंड कहाँ नहीं चलती है, तो ये सब क्वेश्चन पूछता है। तो देखिए सबसे तेज सॉलिड में चलती है, सॉलिड ठोस, ठोस में सबसे ज़्यादा तेज चलेगी साउंड। साउंड का स्पीड जो होता है बच्चों सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, ठोस में। जिधर मुंह खुला है वो ज़्यादा है, बड़ा है, तो ठोस में होता है। उसके बाद, उसके बाद होता है लिक्विड में, उसके बाद बच्चों होता है लिक्विड में, उसके बाद लिक्विड में होता है लिक्विड द्रव, द्रव में। इसके बाद होता है गैस, गैस, गैस में। और निर्वात में तो चलता ही नहीं है। तो साउंड का अगर पूछे कि सबसे ज़्यादा स्पीड किस में होता है, तो सॉलिड में होता है, ठोस में। और लिक्विड में अगर ऐसे कहे ना बच्चों, तो जो साउंड होती है ना स्पीड लगभग ठोस में, लगभग साउंड की स्पीड ठोस में लगभग 5500 मीटर पर सेकेंड होता है। कोई भी ठोस लगभग, लगभग ये लिखेंगे लगभग, लगभग का मतलब नियर अबाउट, अप्रॉक्सीमेटली ये होता है। और 1500 होता है लिक्विड में, 1500 मीटर पर सेकेंड से चलती है। और गैसेस जो होती है जिसे हवा हवा में हम लोग सुनते हैं, तो तीन सौ, तीन सौ बत्तीस से या 40 भी दे देता है मीटर पर सेकेंड, जो हम लोग न्यूमेरिकल बनाने में, सवाल बनाने में यूज करते हैं गैस में, हवा में। तो ये सबसे ज़्यादा कहाँ हुई, लगभग 5500 ठोस में। तो साउंड की अगर स्पीड आपसे पूछे कि कहाँ सबसे तेज होती है, तो आपको क्या बताना है, आपको बताना है ठोस। साउंड सबसे तेज कहाँ चलती है, ठोस में। अब पूछेगा साउंड कहाँ नहीं चलती है बच्चों साउंड, तो आपको लिखना है कि साउंड, साउंड ध्वनि, ध्वनि जो होती है वैक्यूम, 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 निर्वात, निर्वात में नहीं चलती है, नहीं चलती है। ये आपको लिखना है। साउंड जो होती है निर्वात में नहीं चलती है बच्चों। इतना बात एक एक चीज लिखिए, जो क्वेश्चन बनता है उसको बनाइए, ऐसे ही डाउट पूछिए। जब डाउट पूछिएगा ना तो उस पर हम टॉपिक पर बताना क्या है, यहीं सामने वीडियो बना देंगे उसका, जो डाउट आएगा। तो जो लड़का पूछता है इसका it means वो पढ़ने वाला है, उसकी सफलता तो गारंटी मिलेगी। तो अब देखिए साउंड कहाँ चल सकती है, तो ठोस में सबसे ज़्यादा ये लिख लीजिए साउंड, साउंड जो ध्वनि है, ध्वनि एक एक चीज़ लिखवा देते हैं, टाइम लगे तो ध्वनि वैक्यूम, वैक्यूम निर्वात, निर्वात में नहीं चलती है, नहीं चलती है, नहीं चलती है। ये आपको पॉइंट याद रखना है। नेक्स्ट, अगला बच्चों, अगला आता है अब, अब देखिए कैसे क्वेश्चन पूछा है, क्वेश्चन कैसे पूछा है बच्चों। क्वेश्चन एक आपको देते हैं, speed of sound is maximum. Speed, question ऐसे आता था, speed, speed of sound, sound is maximum, maximum. ध्वनि, ध्वनि की चाल, चाल अधिकतम होती है, अधिकतम, अधिकतम होती है। ये क्वेश्चन आता है, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है, कहाँ होती है? तो अब देखिए आपके सामने ऑप्शन दिया रहेगा, देखिए तीन चार किस्म के ऑप्शन दिया रहेगा। अगर मान लीजिए ठोस दिया है, सॉलिड, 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 द्रव दिया है, लिक्विड, लिक्विड एंड गैस दिया है, गैस हवा, या एक वैक्यूम दिया है, वैक्यूम निर्वात। ऐसे क्वेश्चन पूछेगा बच्चों। क्वेश्चन जो पूछा है रूप बदल बदल के आपको समझा देते हैं कि कैसे कैसे पूछता है क्वेश्चन। तो देखिए क्या पूछता है, क्वेश्चन पूछेगा कि जो स्पीड ऑफ साउंड है maximum, speed of sound is maximum, M X maximum, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है, कहाँ होती है ऐसे पूछेगा। समझ लीजिए कहाँ होती है, तो आपको ऑप्शन दिया रहेगा, ये ऑप्शन दिया रहेगा, ये ऑप्शन, ऑप्शन, या ऑप्शन में क्या करेगा बच्चों, ऑप्शन में क्या करेगा वो, ऑप्शन में ठोस का नाम दे देगा, ठोस का क्या करेगा, नाम दे देगा। कभी-कभी क्या करता है कि ऐसे दे देता है, एयर, एयर गैस का नाम दे देगा, एयर वायु, एक ऑप्शन दे देगा। सीखना है कि वहां पर कैसे करेंगे। Water, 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 steel, iron, water, water, iron, iron and vacuum भी दे सकता है, वैक्यूम, निर्वात, निर्वात, लोहा, लोहा, पानी। ये पूछ सकता है आपसे बच्चों कि जो ध्वनि की चाल अधिकतम कहाँ होती है। तो देखिए जब ठोस, द्रव, गैस, निर्वात, निर्वात में तो चलता ही नहीं है, गैस में सबसे कम, द्रव में बीच में होता है, सबसे तेज ठोस में होता है। तो सबसे तेज कहाँ लगाएंगे? सॉलिड, ठोस में लगाएंगे। सबसे तेज कहाँ लगाएंगे बच्चों? ठोस में लगाएंगे। कहाँ लगाएंगे? ठोस में, द्रव में, ए, ठोस में, सॉलिड में। और यदि नाम दे दे जैसे हवा, तो हवा तो गैस का हो गया, तो गैस में तो तेज, पानी लिक्विड का हो गया, आयरन ठोस इसमें दिया है, निर्वात में तो चलती नहीं है, तो आयरन लगाएंगे। अब देखिए अगर ऑप्शन बदल के दे दे और कैसे, और कैसे, अगर इसी में बता देते हैं, अगर इसी में स्टील दिया हो, स्टील दिया हो तो स्टील लगाएंगे, आ स्टील भी दिया हो और डायमंड भी दिया हो तो डायमंड लगाएंगे सबसे ज्यादा। तो ऐसे ऑप्शन बदल के पूछ सकता है, तो इसको लिख लीजिए, लिखवा देते हैं जो पूछता है। अगला लिखेंगे कि जो ब्रोंज होता है, ब्रोंज कांस्य, कांस्य उसमें चौंतीस, सब में लिख लीजिए किसमें कितना होता है। तो सबसे ज्यादा जो होता है ना डायमंड में होता है, डायमंड में, मंड, डायमंड जो होता है हीरा, हीरा में बच्चों, हीरा में जो इसकी चाल होती है ना तेरह हजार से चौदह हजार या पंद्रह हजार मीटर प्रति सेकंड मान के चलिए, पंद्रह हजार। एनसीईआरटी का डाटा है कि जो चौदह से पंद्रह हजार एनसीईआरटी में दिया है, एनसीईआरटी का डाटा लिखवा रहे हैं कि हीरा में जो होता है चौदह से पंद्रह हजार, हजार प्रति मीटर, मीटर प्रति सेकंड, माने चौदह हजार से पंद्रह हजार मीटर प्रति सेकंड होता है। यदि स्टील की बात करें, यदि स्टील की बात करें तो स्टील में दिया है, स्टील, स्टील जो होता है, स्टील उसमें होता है पचपन सौ पचास मीटर पर सेकंड। सब एनसीईआरटी का डाटा है, एक डाटा है, इसी आधार पर आपको लगाना है, अभी समझा देते हैं। यदि आयरन में कहे तो आयरन में कहे तो पचपन पैंतालीस दिया है बच्चों, आयरन, आयरन लोहा में कहे, लोहा में सब साउंड की स्पीड बता रहे हैं तो पचपन सौ पैंतालीस मीटर पर सेकेंड। यदि आपको ब्रोंज दे दे, ब्रोंज कांस्य, ब्रोंज, ब्रोंज दे दे कांस्य, कांस्य, तो कांस्य जो होता है उसमें होता है चौंतीस सौ, कितना होता है चौंतीस सौ, चौंतीस सौ मीटर पर सेकेंड, चौंतीस सौ मीटर पर सेकेंड। ये एनसीईआरटी का डाटा है। तो अब आपसे स्टील में ज़्यादा दिया हो <clears throat> में ज़्यादा होता है, स्टील ना दिया हो तो आयरन लगाना है, डायमंड में सबसे तेज होता है। ये सब जो है ना, ये सब है, ये जो सब है। अब देखिए क्या होगा, अगर आपके क्वेश्चन पूछ रहा है कि ध्वनि की चाल अधिकतम कहाँ होती है, ध्वनि की चाल अधिकतम कहाँ होती है, तो आपको क्या करना है, ध्वनि की चाल अधिकतम कहाँ होती है आपसे पूछ लिया जाए तो आपको करना क्या है, ध्वनि कांस्य, ब्रोंज जो है कांस्य है, तो ध्वनि की चाल अधिकतम कहाँ होती है, तो आपको करना क्या है कि ध्वनि की चाल अधिकतम कहाँ होती है, तो अगर आपको ठोस में सब नाम दे दे तो सबसे ज्यादा डायमंड लगाना है, अगर डायमंड ना हो तब स्टील पर लगाना है, स्टील ना हो तब आयरन पर, आयरन ना हो तब कांस्य पर लगाना है। इसमें सीक्वेंस होता है, ठोस दे देता है, तो अगर लोहा दिया है तो लोहा में होगा, लेकिन ठोस में भी ये तीन चार दे करके पूछता है। तो ऐसे एनसीईआरटी के डाटा के अनुसार मैक्सिमम डायमंड में होता है, ध्वनि की चाल सबसे ज़्यादा डायमंड में साउंड तेज चलता है, उसके बाद स्टील में, उसके बाद आयरन में, उसके बाद ब्रोंज में। इतना आपको याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, तो लिख लीजिए कि स्टील में ज़्यादा चलता है लोहा से, यदि ऑप्शन में स्टील ना दिया हो तो लोहा पर टिक लगाएंगे, ठीक। अब देखिए साउंड, जो साउंड की स्पीड होती है ना, ध्वनि की चाल, वो टेम्परेचर पर भी निर्भर करती है। तो ये एक नॉर्मल टेम्परेचर 20 डिग्री पर काउंट किया गया, अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो ये सब वैल्यू क्या हो जाएगी, चेंज भी हो सकती है। इसलिए लगभग ये एक बात जानिएगा, आगे पढ़ेंगे हम लोग कि ध्वनि की चाल किन किन बातों पर निर्भर करती है। अगला है बच्चों कि वे अब समझते हैं, अलग-अलग बुक में डाटा अलग-अलग दिया रहता है, लेकिन आपको फैक्ट याद रखना है। अब पूछता है अगला कि जो न्यूमेरिकल पार्ट में कि तरंग किसे कहते हैं और तरंग दैर्ध्य किसे कहते हैं और आवृत्ति किसे कहते हैं और न्यूमेरिकल कैसे बनता है उस पर। तो देखिए वेव किसे कहते हैं, तो अगर कोई वेव है ना, कोई भी वेव है तो कहाँ से कहाँ, देखिए बच्चों ऐसे मान लीजिए कोई तरंगें चल रही है, ऐसे यहाँ से स्टार्ट हुई, ऐसे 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 चल रही है, ठीक, मान लीजिए यहाँ चल रही है, ऐसे चल रही है, या छोटा बनाते हैं, मान लीजिए ऐसे कोई तरंग है, ऐसे कोई तरंग है, ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है, तो इसी में समझना है आपको। देखिए ऐसे कोई तरंग जा रही है, यहाँ से स्टार्ट हुई, यहाँ से स्टार्ट हुई, यहाँ से जाते जाते ऊपर गई, फिर अपने पॉइंट पर आई, फिर नीचे आई, फिर अपने जहाँ चली थी वहाँ पहुँच गई। तो यहाँ से यहाँ तक जहाँ से चली थी वेव जो होती है, जहाँ से स्टार्ट हुई थी, ऊपर जाकर एक बार नीचे जा करके अप एंड डाउन मोशन करके फिर उसी पोजीशन पर चल जाए, तो यहाँ एक वेव कहेंगे। क्या कहेंगे बच्चों? एक तरंग कहेंगे। यहाँ से यहाँ तक क्या कहेंगे? एक वेव कहेंगे। ये हाफ वेव है, ये हाफ वेव है, आगे क्वेश्चन बनता है इस पर बहुत जबरदस्त। एक वेव कहेंगे, एक वेव यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक वन वेव कहेंगे, एक वेव। यहाँ से यहाँ तक क्या कहेंगे बच्चों? वन वेव। या आप समझिए अगर यहाँ से लेते हैं बच्चों, यहाँ से लेते हैं तो यहाँ से चल करके कहाँ आई? जीरो पर आई, फिर नीचे आई, फिर जीरो पर आई, फिर अपने स्थान पर। तो जहाँ से चली थी फिर उसी पोजीशन में बन गई, तो यहाँ से यहाँ तक एक वेव होगी। या यहाँ से लेंगे तो यहाँ से यहाँ तक एक वेव होगी, एक वेव होगी। तो कहीं से कहीं तक ले सकते हैं। तो कंसेप्ट क्या समझे कि वेव किसे कहते हैं? तो जो वेव होती है ना बच्चों, वेव क्या होती है? जहाँ से स्टार्ट हुई और उसी पोजीशन में फिर एक एक चक्कर लगाकर, एक कंपन करके, एक दोलन करके, एक ऑसिलेशन करके, एक वाइब्रेशन करके उसी पोजीशन पर पहुंच गई, तो वहां तक की जितनी कंपन की उतना तक की वो क्या होती है? एक वेव कहलाती है, एक वेव कहलाती है। अब देखिए जो बच्चों ऊपर वाला जो पॉइंट होता है ना, क्रस्ट कहते हैं, जो ऊपर पॉइंट होता है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। क्वेश्चन पूछेगा कि जो तरंग की मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होती है ऊपर, मैक्सिमम मीन्स प्लस में है क्योंकि ये वाई प्लस होता है, नीचे माइनस होता है, तो न्यूनतम पूछेगा। तो पूछता है क्वेश्चन कि तरंग जो होती है उसके मैक्सिमम ऊपर जो विस्थापन होता है, ये दूरी यहाँ से कहीं ना, मान लीजिए यहाँ से चालू थी एक्स अक्ष के सामने, इतना दूरी तो ट्रैवल की ऊपर, तो ये जो होती है, ये ये जो होती है वो मैक्सिमम विस्थापन, वो जो दूरी करती है, तो ऊपर वाले पॉइंट को क्रस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? क्रस्ट कहते हैं। क्रस्ट, क्रस्ट लिख लेना, C R E S T, crest, जिसको हिंदी मीडियम वाले श्रृंग लिखेंगे, श्रृंग, श्रृंग कहते हैं, श्रृंग, श्रृंग कहते हैं। तो श्रृंग हो गया। अब देखिए जो सबसे नीचे वाला है ना, जीरो वाला तो जीरो रहता है, इसका कुछ नहीं, जो नीचे वाला है उसे टर्फ कहते हैं, टर्फ कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? टर्फ कहते हैं। नीचे जो होता है ना उसे टर्फ कहते हैं, T R O U G H, trough कहते हैं, गर्त, गर्त कहते हैं। तो ये बात आपको याद रखना है कि श्रृंग कहाँ होता है, ये। फिर दूसरा श्रृंग कहाँ होगा, ये, ये होगा श्रृंग, श्रृंग। फिर तीसरा श्रृंग ये श्रृंग, श्रृंग होगा, या गर्त ये होगा, गर्त, ये गर्त होगा। फिर नीचे वाला जो होता है ना पॉइंट, उसे गर्त कहते हैं, टर्फ। और जो ऊपर वाला पॉइंट होता है उसे श्रृंग कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? वेव में श्रृंग कहते हैं। और जो नीचे वाला होता है उसे टर्फ, गर्त कहते हैं, टर्फ, गर्त कहते हैं। अब हमको समझना है बच्चों, अब हम लोगों को समझना है कि जो, जो ये होती है ना, टर्फ होता है, नीचे वाला क्या होता है बच्चों? टर्फ होता है। अब हम लोग को समझना है कि जो <clears throat> ये होती है, आपको समझना है कि जो टर्फ गर्त बताए और श्रृंग, उसके बीच की दूरी को क्या कहते हैं। हमेशा पूछता है क्वेश्चन, आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो दूरी होती है उसे क्या कहते हैं। जो दूरी होती है बच्चों उसे क्या कहते हैं। जो एक दो क्रमागत श्रृंग या दो क्रमागत गर्त के बीच की दूरी को आप क्या कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये एक है, एक ये है, एक ये है, तो ऐसे ये तो समझिए क्रेस्ट है, ये तो टर्फ है, तो दो क्रमागत यहां से यहां तक के दो क्रमागत, क्रमागत का मतलब हुआ बच्चों, क्रमागत का मतलब हुआ कंजुकेटिव, कंजुकेटिव इंग्लिश में क्रमागत माने लगातार, यहां से लिए ना तो इसके बाद जहां श्रृंग हो, श्रृंग से चले जहां पहला श्रृंग बन जाए वहां सब तक की दूरी को वेवलेंथ कहते हैं, तरंग दैर्ध्य कहते हैं। अब श्रृंग से ये नहीं कहना कि दो श्रृंगों के बीच, दो श्रृंगों के बीच कहेंगे तो एक श्रृंग ये है, ये श्रृंग, तो, तो टू लैम्डा हो जाएगा। इसी पर न्यूमेरिकल बनता है और इसी से फार्मूला बनता है, जितना कंसेप्चुअल आएगा। दो श्रृंगों के बीच की दूरी को नहीं कहेंगे तरंग दैर्ध्य, कितने समझ लेते हैं ना। दो क्रमागत, क्रमागत का मतलब लगातार, जैसे पहला श्रृंग है यहाँ, दूसरा कहाँ बन रहा है, उसके बीच की दूरी को क्या कहते हैं, वेवलेंथ कहते हैं, तरंग दैर्ध्य। या दो क्रमागत गर्त, या यहां से गर्त है एक, आ, अगला गर्त ये है तो क्रमागत हो गया, तो इसके बीच की दूरी को क्या कहते हैं, लैम्डा। लैम्डा मीन्स तरंग दैर्ध्य, इसको कहते हैं लैम्डा को तरंग दैर्ध्य, दैर्ध्य मीन्स वेव, वेव लेंथ, लेंथ। तो ये आपको याद करना है कि वेवलेंथ क्या होती है। तो दो क्रमागत श्रृंग, जो ऊपर वाला पॉइंट है ना, ऊपर इतना कितना दूर है, दूरी कितना है, तो दूरी को ही वेवलेंथ कहते हैं। इसलिए दूरी है ये, ये तो लंबाई है ना, तो इसलिए इसका जो होता है मात्रक, तरंग दैर्ध्य का मात्रक पूछा था बीपीएससी में, तो इसका मात्रक मीटर होता है। लेकिन बच्चों मीटर बड़ी इकाई है, बड़ा एक मीटर इतना ज्यादा हो जाएगा। और तरंग जो होती है ना बहुत इतना बनाए हैं इतना जल्दी जल्दी होती है, बहुत नैनोमीटर में या एंगस्ट्रॉम में होता है, इसलिए इसका मात्रक एंगस्ट्रॉम दे देता है। क्या दे देता है? एंगस्ट्रॉम, याद करना है एंगस्ट्रॉम। ए पर जीरो जैसा दिया रहेगा, डिग्री जैसा जीरो, तो एंगस्ट्रॉम होता है। और एक एंगस्ट्रॉम बराबर, एक एंगस्ट्रॉम बराबर एंगस्ट्रॉम होता है, मीटर या एंगस्ट्रॉम। मीटर भी देता है मात्रक, मीटर या एंगस्ट्रॉम दे देगा। और एक एंगस्ट्रॉम होता है दस के पावर माइनस दस मीटर, मीटर। तो ये आपको इसका मात्रक होता है। तो दो क्रमागत श्रृंग, श्रृंग क्रस्ट के बीच की दूरी को वेवलेंथ कहते हैं। और दो क्रमागत टर्फ, क्रमागत गर्त माने कंजुकेटिव टर्फ के बीच की डिस्टेंस को वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य कहते हैं। तो सवाल कैसे बनाता है बच्चों, कह देगा थ्री क्रमागत श्रृंगों के बीच की दूरी या क्रस्ट के बीच की दूरी इतना है, तो उसका वेवलेंथ कितना है, तो तीन के बीच है, तो तीन से भाग देंगे तो एक के बीच आ जाएगा, वही आपका हो जाएगा। पांच के बीच दिया रहेगा, पांच गर्तों के बीच की दूरी इतना है, या कहेगा किसी, किसी तरंग का वेवलेंथ इतना है, तो वेवलेंथ मीन्स तरंग दैर्ध्य पांच मीटर है या पांच एंगस्ट्रॉम है, एंगस्ट्रॉम है। तो आप समझिएगा कि एक दो क्रमागत गर्त है, आप पूछ देगा एक गर्त और एक श्रृंग के बीच की दूरी कितनी होती है, क्रमागत श्रृंग और गर्त। तो पहला श्रृंग ये है, तो पहला क्रमागत गर्त कहेगा तो बच्चों हाफ होती है, लैम्डा बाई टू कर देंगे, हाफ कर देंगे। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन बनता है। अब अगला इस पर लिखिए, अभी तक क्या बताया आपको कि क्रस्ट होता है, वेव की लंबाई तरंग लैम्डा होता है, जहां पर स्टार्ट हो जाए और जहां अंत हो जाए। अभी ये बताए जहां पर स्टार्ट हो जाए जहां अंत होगा। तरंग दैर्ध्य होती क्या है, तो लिख सकते हैं वेवलेंथ की डेफिनेशन यहीं से बन गई, यहीं से वेवलेंथ की डेफिनेशन बन गई। तरंग दैर्ध्य किसे कहते हैं, तो कोई लिखना चाहे तो लिख सकता है तरंग दैर्ध्य, दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ किसे कहते हैं, वेवलेंथ किसे कहते हैं, वेवलेंथ। तो क्या कहेंगे, दो क्रमागत श्रृंगों या गर्तों, गर्तों के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं। दो क्रमागत, दो क्रमागत क्रमागत, दो क्रमागत श्रृंगों श्रृंगों या या गर्तों गर्तों के बीच की दूरी दूरी को, बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं। दो क्रमागत श्रृंग, श्रृंग मीन्स जो ऊपर था, दो क्रमागत माने लगातार चाहिए, ये नहीं कि कोई दो, और दो गर्तों, गर्त मीन्स जो नीचे था टर्फ, तो इसके बीच की दूरी को क्या कहते हैं बच्चों? तरंग दैर्ध्य कहते हैं। क्या कहते हैं? तरंग दैर्ध्य कहते हैं। अब आगे आपको समझना है क्या कि, या इंग्लिश मीडियम वाले लिख लेंगे, the distance between two, the distance between the distance, the distance between the two, the two consecutive, consecutive crust, crust और टर्फ, टर्फ, ये लिख सकते हैं कि distance between two consecutive crust और क्रस्ट्स और टर्फ्स, दो क्रमागत क्रस्ट के या ट्रफ के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? वेवलेंथ कहते हैं, तरंग दैर्ध्य कहते हैं। तो इतना समझ गए तरंग दैर्ध्य होता क्या है। अब दो क्रमागत के बीच की दूरी को क्या कहते हैं, क्वेश्चन पूछता है। क्वेश्चन कैसे पूछता है? पूछता है बच्चों, दो क्रमागत क्रस्ट या दो क्रमागत ट्रफ के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? हिंदी में पूछेगा दो क्रमागत श्रृंग या दो क्रमागत गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो आपको टिक लगाना है, तरंग दैर्ध्य कहते हैं, वेवलेंथ कहते हैं। अब आता है कि मात्रक क्या होता है, तो मात्रक आपको लिख लेना है, मात्रक, मात्रक मीन्स यूनिट। तो अभी बताए कि लंबाई ही है तो मीटर होता है। क्या होता है बच्चों? मीटर होता है, मीटर। लेकिन मीटर बड़ा है, मीटर क्या होता है? बड़ा होता है। और तरंग जो की जो वेवलेंथ होती है, क्रस्ट और जो श्रृंग बनता है बहुत जल्द जल्द बनता है। ऐसे देखिएगा जब म्यूजिक बजता है तो ऐसे ऊपर नीचे जो होता है ना उसमें वाइब्रेशन वेव जैसा, तो वो कितनी दूरी पर होता है मीटर में नहीं नाप सकते हैं, इसलिए या इसको क्या कहते हैं, एंगस्ट्रॉम में कहते हैं, एंगस्ट्रॉम, एंगस्ट्रॉम पढ़ेंगे, एंगस्ट्रॉम, या मिलीमीटर भी दे देता है कहीं कहीं, मिलीमीटर, इसको मिलीमीटर समझिएगा, एम एम मिलीमीटर, या नैनोमीटर दे देता है, एन एम नैनोमीटर। तो सब मात्रक मीटर, नैनोमीटर, मिलीमीटर, माइक्रोमीटर में मीटर में रहेगा, या एंगस्ट्रॉम। और एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है दस के पावर माइनस दस मीटर। ये आपको याद रखना है। अब बात ये बात आती है सिंबल क्या होता है वेवलेंथ का, तो सिंबल आपको याद रखना है। सिंबल, सिंबल माने संकेत, संकेत तरंग दैर्ध्य का बता रहे हैं वेवलेंथ का, तो लैम्डा होता है। इसको क्या पढ़ते हैं बच्चों? लैम्डा, लैम्डा पढ़ेंगे इसको, लैम्डा, लैम्डा, लैम्डा पढ़ेंगे, लैम्डा। तो ये लैम्डा होता है इसका तरंग दैर्ध्य। तो जो सिंबल होता है, सिंबल, जो सिंबल होता है, अगर पूछे वेवलेंथ का सिंबल क्या होता है तो लैम्डा होता है, लैम्डा तरंग दैर्ध्य को। और मात्रक पूछे तो एंगस्ट्रॉम, और यदि डायमेंशन पूछ ले बीमा तो एल होगा, लंबाई है। यदि बीमा पूछ ले, तरंग दैर्ध्य का बीमा पूछ ले, बीमा, यदि बीमा पूछ ले डायमेंशन, डायमेंशन, तो आपको क्या बताना है बच्चों, एल। डायमेंशन क्या होगा, एल होगा, क्योंकि लंबाई है तो डायमेंशन एल होगा। अगर डायमेंशन बीमा पूछ ले आपसे तो आपको क्या टिक लगाना है, डायमेंशन में एल। अब आगे समझते हैं, डायमेंशन में एल लगाइएगा। अब आता है बच्चों, तो ये तो समझ गए क्या होती, एक होती है फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति। अगला होती है फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी आवृत्ति, आवृत्ति, आवृत्ति। तो देखिए आवृत्ति क्या होती है, जैसे वेव बताए ना कि वेव बनता है, ये बताए कि ये वेव है, तो एक वेव बता दिए कि यहाँ से यहाँ तक है, तो पर सेकेंड नंबर ऑफ वेव्स, एक सेकेंड में जितना वेव बन जाए उसकी फ्रीक्वेंसी वही कहलाएगी। या सिंपल में कहते हैं कि एक सेकेंड में जितना कंपन दोलन चक्कर हो जाए वो क्या होती है, आवृत्ति होती है। तो यहाँ तो वेव की पढ़ रहे हैं फ्रीक्वेंसी, तो वेव जैसे कोई लड़का एक सेकेंड में चार चक्कर फील्ड को लगाता है तो उसकी आवृत्ति कितनी होगी, चार सेकेंड, चार प्रति सेकेंड, चार चक्कर प्रति सेकेंड, तो उसका मात्रक एक बटा सेकेंड होता है या हर्ट्स होता है। हर्ट्स वैज्ञानिक ने इसकी खोज की थी, या इसीलिए हर्ट्स इसका आवृत्ति का मात्रक होता है। बीमा टी इनवर्स होता है, अभी बताते हैं कैसे होता है। तो बटा में टाइम होता है, प्रति सेकेंड निकालते हैं, एक सेकेंड में कितना कंपन हुआ, कितना दोलन हुआ, कितनी वेव चली, तो उसको क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंसी कहते हैं। तो फ्रीक्वेंसी आवृत्ति क्या कहेंगे, number of, number of waves, waves per second, per second, second, ये समझिए, पर सेकेंड, सेकंड, पर सेकेंड, प्रति सेकेंड, प्रति सेकंड, सेकेंड वेव तरंगों की, तरंगों की संख्या, संख्या। अगर तरंग वेव पढ़ रहे हैं तो तरंग एक सेकेंड में कितनी तरंग बनती है, जैसे ये एक, ये दो, तो दो को बन, यहाँ से यहाँ तक एक है, यहाँ से यहाँ तक एक है, तो दो तरंग बन गई। तो एक सेकेंड में अगर दो बन गई, एक सेकेंड लगा होगा तो दो होगा, इसका आवृत्ति कितना होगा, दो। अगर दस को बनेगा तो उसकी फ्रीक्वेंसी आवृत्ति दस होगी। यदि तो एक सेकेंड में आपको देखना है, या कंपन या दोलन की संख्या, जो चक्कर की संख्या होती है एक सेकेंड में, उसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं। प्रति सेकेंड कंपन की संख्या, number of waves per second is called frequency.
एक सेकेंड में तरंगों की संख्या को या चक्कर की संख्या को या कंपन की संख्या को या दोलन की संख्या को कंपन जैसे करता है, कितना बार कंपन किया एक सेकेंड में, एक सेकेंड में, तो वो क्या होता है? आवृत्ति होता है, आवृत्ति होता है। अब इसका आवृत्ति जैसे देखिए एग्जाम्पल दे रहे हैं, कोई कह रहा है कि तीन मिनट में, तीन मिनट में पाँच पचास चक्कर लगाता है, या मान लीजिए एक सौ बीस चक्कर लगाता है, तीन मिनट में कितना लगाया बच्चों? एक सौ बीस, या ऐसे समझते हैं पाँच सेकेंड में, पाँच सेकेंड में, पाँच सेकेंड में छः सौ चक्कर लगाता है, चक्कर मान लीजिए चक्कर दे दिए, या ऐसे दे दिया कि पाँच सेकेंड में सिक्स हंड्रेड माने छः सौ वेव्स प्रोड्यूस होती है, उत्पन्न होती है या पैदा होती है। तो आप बताइए कि इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, आवृत्ति क्या है। तो देखिए बच्चों कुछ नहीं करना है, पाँच सेकेंड में इतना है तो आप परिभाषा कहता है कि एक सेकेंड में जितना होगा, तो एक सेकेंड का निकाल दीजिए, तो एक सेकेंड में कितना हो जाएगा, एक सेकेंड में हो जाएगा छः सौ बटा पाँच, तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस। तो एक सौ बीस आपका क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी हो जाएगा। तो क्या है, चक्कर। तो चक्कर का तो कोई मात्रक नहीं होता है, रोटेशन है प्रति सेकंड, तो बाटा में सेकंड होता है, बाटा में क्या होता है, सेकंड होता है। तो आवृत्ति कैसे निकलता है, एक सेकंड का निकाल देना है, वो दिया रहेगा कि दस मिनट में, एक घंटा में, चार घंटा में इतना चक्कर, इतना दोलन या इतना तरंगे उत्पन्न होती है। वो चक्कर की संख्या दिया रहेगा एक सेकेंड में, या दोलन की संख्या दिया रहेगा, या कंपन की संख्या दिया रहेगा कितना बार कंपता है एक सेकेंड में, या तरंगों की संख्या दिया रहेगा कितनी तरंग की संख्या है। तो एक सेकेंड में आपको निकाल लेना है, एक सेकेंड में जो होगा ना वही आवृत्ति हो जाएगा। तो यहां से एक सेकेंड में जो निकलता है वो क्या होता है, आवृत्ति होता है। एक सेकेंड में कोई चीज जितना बार कांपे, जितना बार हिले, जितना बार वाइब्रेट करे, जित या कोई जितना बार चक्कर लगाए, वो क्या होता है, आवृत्ति। अब आवृत्ति का मात्रक क्या होगा, मात्रक। अगर इसकी मात्रक की बात करें, यूनिट, यूनिट की बात करें तो यूनिट तो चक्कर प्रति सेकंड होता है, तो एक बटा सेकंड भी लिख सकते हैं, एक बटा प्रति सेकंड। या इसका मेन मात्रक होता है हर्ट्स। क्या होता है बच्चों, एच जेड, हर्ट्स। ये वही हर्ट्स है जिन्होंने क्या, वैज्ञानिक का नाम है एक, जो रेडियो की वेव्स की खोज की थी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में पढ़ाए थे हर्ट्स, तो उसी वैज्ञानिक का नाम है। मेन मात्रक ये है प्रति सेकंड, या हर्ट्स होता है इसका मात्रक। अगर इसकी बीमा की बात करें, बीमा, इसकी बीमा डायमेंशन, डायमेंशन तो बटा में सेकेंड है तो एक बटा टी होगा, या ऊपर जाता है तो क्या हो जाता है, टी के power minus one, T inverse, T inverse, T inverse हो जाएगा। इसका बीमा हो जाएगा बच्चों एक बट्टा समय होता है। चक्कर का तो कोई होता है नहीं, चक्कर कोई राशि नहीं, वो तो संख्या है, संख्या का मात्रक बीमा नहीं होता है। तो समय है तो टी सेकेंड है तो टी होता है, तो टी इनवर्स होता है। यदि सिंबल की बात करें, सिंबल, सिंबल माने संकेत, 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 तो इसे एन या एफ से सूचित करते हैं। नंबर ऑफ है तो एफ भी फ्रीक्वेंसी को एफ से लिखते हैं या कहीं कहीं एन लिख देता है। क्या लिख देता है बच्चों? एन। तो आवृत्ति ये चीज़ होती है। आगे सवाल बनेगा लैम्डा एन, आवृत्ति क्या है, लैम्डा क्या है, तो आपको ये नहीं जानकारी रहेगा तो आप न्यूमेरिकल नहीं बना पाइएगा। क्यों? जैसे मान लीजिए आपके दिमाग में बैठ गया कि ओ लैम्डा तो क्या होता है, वेवलेंथ। अब वेवलेंथ क्या है, बताए थे सर कि लंबाई है, किसके किसके, तो एक वेव की लंबाई है, एक वेव की लंबाई है। इसमें कितना वेव है, एक सेकंड में कितना वेव है, तो एक वेव इतना है तो दो वेव तीन वेव रहेगा तो तीन से गुणा करके निकाल लेंगे, बेसिक बिना सूत्र का कंसेप्चुअल ऐसे सूत्र बताएंगे। तो ये दोनों जानेंगे, कैसे जानिएगा? मान लीजिए कि वेवलेंथ जो होता है एक वेव की लंबाई होती है, बताए हैं एक वेव की लंबाई होती है, एक तरंग की लंबाई होती है। एक तरंग की जितनी लंबा हो, एक तरंग जो तरंग बना है जितना लंबा हो उसे वेवलेंथ कहते हैं, तरंग दैर्ध्य। और दस तरंग है तो उसकी वेवलेंथ कितनी हो जाएगी, तो दस से गुणा कर देंगे, उसीलिए भी बराबर एन लैम्डा आता है, तो गुणा हो जाता है। तो आगे समझ में आएगा कि सूत्र में गुणा क्यों होता है इसी डेफिनेशन में। अब देखिए, दुनिया की कोई भी आवाज हो, दुनिया की कोई भी आवाज हो, देखिए अगला कंसेप्ट क्या है बच्चों, दुनिया की कोई भी आवाज हो, कोई भी आवाज उसकी फ्रीक्वेंसी होती है। दुनिया की कोई भी आवाज हो, दुनिया की कोई भी आवाज हो, हेलो, टन टन, घंटी, कुछ भी, चिड़िया, बाजा, कुछ भी चिड़िया की आवाज हो, बाजा की आवाज हो, कोई भी चीज बजता हो जो जो आपके कान में आवाज पहुंचता है उसकी कुछ न कुछ फ्रीक्वेंसी होती है। दुनिया का कोई भी चीज हो, कोई भी चीज जो बजता हो, साउंड उत्पन्न करता है, उसकी कुछ न कुछ आवृत्ति होती है। जो आवाज होती है उसकी कुछ न कुछ फ्रीक्वेंसी होती है, जो हमारे कान के पास जाकर झनझनाहट, कंपन या जो वाइब्रेशन उत्पन्न करता है, उस वो क्या होती है, फ्रीक्वेंसी होती है। अब क्या होता है कि आवाज एक सेकंड में जितने आपके कान पर कंपन झंझनाहट पैदा करे वो क्या है, आवृत्ति है। कोई आवाज है तो एक सेकेंड में जितना बार कंपन कर दे आपके कान में, जितना बार वाइब्रेट कर दे, जितना बार कंपन कर दे, जितना बार झंझनाहट पैदा कर दे एक सेकेंड में, वो उसकी उस साउंड की क्या है, फ्रीक्वेंसी है। तो अब तो पैदा करे तो अब देखिए क्या होता है कि आवृत्ति है, लेकिन हम सभी आवाज़ें नहीं सुन सकते हैं। मनुष्य की बात कर रहे हैं, जो मनुष्य होते हैं सभी आवाज़ें, सभी फ्रीक्वेंसी को, फ्रीक्वेंसी कहाँ से है ये, आवाज़ से, तो सभी आवाज़ को नहीं सुन सकती है। हमारे कान की कुछ औकात होती है, तो वहीं पढ़ेंगे कि हम किस आवृत्ति को सुन सकते हैं। श्रव्य कौन है, बीस से बीस हजार, अश्रव्य कौन है, पराश्रव्य कौन है, तो ये हमारी जो कान की औकात है कि कितना सुन सकता है, तो पेपर में क्वेश्चन आता है कि मनुष्य की कान कहाँ से कहाँ तक की फ्रीक्वेंसी आवृत्ति साउंड सुन सकता है। क्वेश्चन आता है पेपर में, क्वेश्चन आता है कि मनुष्य की जो कान है कहाँ से कहाँ तक की फ्रीक्वेंसी आवृत्ति सुन सकता है। मनुष्य की बात कर रहे हैं, अभी बताएंगे हाथी की, चमगादड़ की, सबकी, कौन पराश्रव्य सुनता है, कौन अश्रव्य सुनता है, कौन ऑडिबल श्रव्य में हम लोग आते हैं जो सुनने वाला है, पराश्रव्य कौन कौन जानवर चुनते हैं, चमगादड़ किस में आती है, कुत्ता कौन सुनता है, हाथी कौन सी साउंड को सुन सकती है, किस में आती है, और ये जो होता है गैंडा वो कितना, ये तीन गो पूछा हुआ है, हाथी का, गैंडा का, कुत्ता का और चमगादड़ का, ये आपको याद रखना है। व्हेल फिश, व्हेल जो मछली होती है उस किस में आती है। तो अब हेडिंग देंगे कि मनुष्य के जो, देखिए कोई आवाज है तो उसमें फ्रीक्वेंसी है, कांपता होगा तो हमारे कान में जितना आवाज जितना कंपन कर देगा ना एक सेकंड में वो उसकी आवृत्ति होगी। तो सब आवृत्ति सब कंपन को हम नहीं सुन पाते, इतना कंपन कर देगा कि समझ ही नहीं पाएंगे क्या है। तो उसकी एक औकात होती है मनुष्य के कान की, तो वही सुनेंगे कि कहाँ तक। क्वेश्चन पेपर में पूछता है कि मनुष्य की जो आवृत्ति होती है किस आवृत्ति के साउंड को सुन सकता है। तो अगला हेडिंग दीजिएगा, अगला हेडिंग कि audible frequency range, audible, audible frequency, frequency range, range, इसका मतलब सुनने योग्य या श्रव्य, सुनने योग्य, योग्य या श्रव्य, श्रव्य, सुनने योग्य या श्रव्य आवृत्ति की सीमा, आवृत्ति की सीमा, सीमा। ये हमारा अब टॉपिक हो गया कि जो अब सुनने योग्य फ्रीक्वेंसी जो होती है, सुनने योग्य जो श्रव्य आवृत्ति होती है उसकी सीमा कितनी होती है। तो देखिए बच्चों, एग्जाम में पूछा हुआ ये सब है, जो सुनने योग्य जो हमारी वे साउंड जिसे आप सुन सकते हैं उसका वेवलेंथ कितनी होती है, और वो तरंग जिसे आप सुन सकते हैं मनुष्य के लिए, मनुष्य जो सुन सकता है उसका आवृत्ति कितना होता है। तो फ्रीक्वेंसी अगर पूछे आवृत्ति तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक क्या होती है, श्रव्य होती है, ऑडिबल होती है, ऑडिबल होती है। 20 से कहाँ तक, 20,000। अगर वेवलेंथ पूछे तो देखिए बच्चों आगे पढ़ाएंगे, अभी पढ़ाए नहीं, भी बराबर एन लैम्डा होता है, तो लैम्डा एन बाटा में जाएगा तो व्युत्क्रमण, जिसका फ्रीक्वेंसी कम है उसका वेवलेंथ ज़्यादा होगा। तो अगर लैम्डा पूछे कि श्रव्य मनुष्य का कान कितनी आवृत्ति तक सुन सकता है तो 20 हर्ट्ज से 20 हर्ट्ज। और तरंग दैर्ध्य पूछ दे तो आपको लगाना है 17 मीटर से 17 मिलीमीटर, मिलीमीटर, ये आपको याद रखना है। अगर वेवलेंथ पूछे तो 17 से सत्रह मिलीमीटर है, ये मिलीमीटर है, मिलीमीटर, ठीक, मिलीमीटर कम हो जाएगा, इधर इधर कम होगा तो इसके इसके बीच में सुनाई देगा। अगर वेवलेंथ पूछे तो सत्रह मीटर से सत्रह मिलीमीटर, अगर फ्रीक्वेंसी पूछे कितनी फ्रीक्वेंसी तक के साउंड हम सुन सकते हैं मनुष्य, तो बीस से बीस हजार। अब आगे तो अब आगे आएगा कि चमगादड़ किसमें होती है, क्यों होती है। तो देखिए चमगादड़ जो होती है ना बच्चों, अपने अंदर से जो चमगादड़ होती है अल्ट्रासोनिक वेव पैदा करती है। अपने अंदर से क्या पैदा करती है? Ultrasonic wave. Ultrasonic क्या होता है? अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक वो होता है बच्चों जो बीस हजार से ज़्यादा हो, उसे अल्ट्रासोनिक कहते हैं, जिसकी फ्रीक्वेंसी बीस हजार से क्या हो, ज़्यादा हो। आ एक होती है एक होती है इंफ्रासोनिक। देखिए इसके पहले अगर इधर होगा तो इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक माने अश्रव्य, जो कम होती है, जो सुनाई नहीं देती है, इंफ्रासोनिक कहते हैं। अब बीस हजार से ज़्यादा होगा तो अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक पराश्रव्य हिंदी में कहते हैं अल्ट्रासोनिक। और इंफ्रासोनिक को अश्रव्य कहते हैं, अपश्रव्य, जो सुनाई नहीं देता है। तो चमगादड़ जो होती है ना, जैसे चमगादड़ कोई है, बैट, बैट जो चमगादड़ होती है जब चलती है ना तो अपने अंदर से क्या करती है, अपने अंदर से बच्चों अल्ट्रासोनिक वेव उत्पन्न करती है, पराश्रव्य तरंगें उत्पन्न करती है। वो तरंग मान लीजिए कोई चीज है, सामने बोर्ड है या पंखा है, तो उसमें से जाकर टकरा के आकर उसके पास आएगा तो वो समझ जाएगी कि वहां कोई चीज है, तो वो अपनी डायरेक्शन बदल लेगी। अगर, अगर वो वेव छोड़ी, अल्ट्रासोनिक वेव छोड़ी और वो नहीं आया तो वो समझ जाएगी कि खाली मैदान है, कहीं टकरा कर नहीं आया, तो वो उड़ती रहेगी, घूमती रहेगी। यदि अल्ट्रासोनिक वेव निकाली, पराश्रव्य तरंग निकाली और वो देर से आया तो वो समझ जाएगी कि वस्तु दूर है, वस्तु दूर है, तो वो अपनी लोकेशन जांचने के लिए, अपनी लोकेशन तैयार करने के लिए, चलने के लिए जो बैट होती है चमगादड़ किस, किस फ्रीक्वेंसी का यूज करती है, तो आप करेंगे अल्ट्रासोनिक मीन्स पराश्रव्य। जो पराश्रव्य होता है बीस हजार से आगे, आगे बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही। यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल घंटी को तुरंत ऑन कर दें, ताकि पूरा सीरीज एक एक चीज जो कि जितना एग्जाम में आया हुआ है, जो डाउट है वो ऐसे ही पूछिए, उस पर डिस्कस कर देंगे कि उत्तर क्या लगाना है, रिजल्ट क्या है। देखिए पढ़ना तो है कि ट्रांसवर्स जो होती है, ट्रांसवर्स जो होती है वो सभी में चलती है, क्योंकि लाइट ट्रांसवर्स है, विद्युत। लेकिन अगर पूछ दे कि किसमें पैदा होती है तो आपको सिर्फ लगाना है ठोस में या पानी के सतह पर, दो ही जगह, गैस नहीं। यदि कह दे कि चलने के लिए बस असर, बस कह दे खाली कि ए, अनुप्रस्थ चलती कहाँ है, तो ठोस में अच्छे से बेस्ट और चल पाती है, नगण्य होता है, इसलिए ठोस लगाना है। तो ऐसे तैयारी भी करना है, लेकिन वो जो बताया गया है वो उस बेस पर है कि विद्युत चुंबकीय तरंगे, लाइट तरंगे अनुप्रस्थ होती है, तो लाइट और विद्युत चुंबकीय तरंगे हर मीडियम में चलती है, तो उसको हर मीडियम कहा जाता है। लेकिन अगर पेपर में दे दे, लाइट न दे दे, विद्युत न, सिर्फ अनुप्रस्थ तरंगे कहे, तो आपको ठोस लगाना है। ऐसे ऐसे तैयारी कीजिएगा तो सही कीजिएगा, ना तो पढ़ा हुआ भी गलत हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you.